मुंबई के मारागी पत्रकार संग में आशिश रगुनात करंदिकर जो कि अन्ना हजारी के संस्ता में पिछले साथ महीनों से काम कर रहे थे मेरा नाम है आशिश करंदिकर और मैं आन्ना जी के ऑफिस में काम करता था अभी मैं वहाँ पे नहीं हूँ मेरा आज का प्रेस कॉंफरेंस का टॉपिक यह है कि अन्ना जी के ऑफिस में हो रहे ब्रश्टाचार और आन्ना जी के लिए वो जो प्रतिद्न्या पत्र है अफिडेविट ले रहे है उससे लोगों का कैसे दिशाबूल हो रहे है उसके बारे में बोलना था अन्ना जी के ऑफिस में अन्ना जी ने इनिशली ये कहा था कि कोई भी कैश ट्रांजक्शन ऑफिस में नहीं होगा जो भी लोगों से अंदोलन के बारे में डोनेशन आएगा वो ऑनलाइन ट्रांसफर करके लेना है पर अन्ना जी के गैर मतलब अन्ना जी जब वहाँ पे ऑ प्रतिद्या पत्र जो लिया जा रहा है वो इस तरीके से लिया जा रहा है कि आंदोलन में जो शामिल हो रहे है वो इसके बाद अन्ना जिसे जुगने के बाद इसके बाद में किसी भी राजनितिक पार्टी या पक्षा में नहीं जाएंगे ऐसे करके आंदोलन लिया जा रहा और ऐसे एफिडेबिट कैंसल होने के बाद अगर कोई पक्षया पार्टी फॉर्म करता है या पक्षया पार्टी में जाता है तो अन्ना जी उसके उपर क्या एक्षन लेंगे या यह सिव लोगों को दिखाने के लिए यह एफिडेबिट लिया जा रहा है एक तो लोगों से पईसा लिया जाता है क्याश में पर वो बैंक में जमा नहीं होता पिछले चार या पात साल का छे साल का ऑडिट जो है तो मैंने कई बार उनको बुला है कि वेबसाइट पर हम लोग जब ट्रांसफरेंसी की बात करते सरकार ट्रांसफरेंसी रखे तो पहले हम लोग को भी अपना जो ऑडिट है यह जो तीन ऑर्गनाइजेशन है प्रश्टाचार विरोधी जनान दोलन न्यास हिंद स्वराज्य ट्रस्ट और विवेकानन्द ट्रस्ट इनका जो ऑडिट है पिछले कई साल का यह पहला वेबसाइट पर अपलोड करो कि मैंने कहा था पर वो अभी प्रश्ट नहीं हो रहा है उनके तक एक तो मेन है संजे पठारे करके जो गवर्मेंट सर्वेंट है फिर ब्यू आन्ना जी का पीए एज़ा काम देख रहे अभी फिलाई गवर्मेंट सर्वेंट होने के बावचा तो वो एक मेन शक्स है इसके पीछे कैमरा मनुराब के झाल